चलिए त्रिभुजों की समरूपता पर आधारित कुछ उदाहरण हल करते हैं। NCERT का उदाहरण नंबर पाँच को समझते हैं। यहाँ हमें दो आकृतियाँ दी गई हैं तथा उन आकृतियों में कुछ मान दिए गए हैं। हमें कोण P का मान ज्ञात करना है। अगर हम दोनों त्रिभुजों को समरूप दिखा दें तो हम कह पाएँगे कि इनकी संगत कोण भी बराबर होंगे, जहाँ से कोण P का मान मिल जाएगा। तो चलिए इन्हें समरूप सिद्ध करते हैं। यहाँ दोनों त्रिभुजों में तीन भुजाओं का मान दिया गया है, तो संगत भुजाओं का अनुपात ज्ञात करते हैं। यहाँ A B by R Q निकालेंगे तो हमें 3.8 बाई 7.6 मिलेगा, जिसे हल करने पर हमें 1 बाई टू मिल जाएगा। इसी प्रकार चलिए B C by Q P और C A by P R निकालते हैं और आपका समय शुरू होता है अब। समय समाप्त। इन दोनों का अनुपात भी 1 बाई टू मिल जाएगा, यानी कि दोनों त्रिभुज की भुजाएँ समानुपाती हैं। इसलिए ट्रिपल एस समरूपता कसौटी से दोनों त्रिभुज समरूप हो जाएँगे। ध्यान दीजिएगा, यहाँ ए बी सी समरूप आर क्यू पी है क्योंकि ए आर के संगत है, बी क्यू के संगत है और सी पी के संगत है। अब हम कह सकते हैं कि संगत कोण बराबर होंगे, इसलिए कोण P बराबर कोण C हो जाएगा। कोण C का माप यहाँ से 40 डिग्री मिल जाएगा, इसलिए कोण P भी 40 डिग्री का हो जाएगा। चलिए इस प्रश्न का हल अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए और इसे भी। अब NCERT का उदाहरण नंबर छः को समझते हैं। इस प्रश्न में हमें O A into O B बराबर O C into O D दिया गया है और हमें कोण ए कोण सी के बराबर तथा कोण बी को कोण डी के बराबर सिद्ध करना है और यह सिद्ध करने के लिए हम दोनों त्रिभुज को समरूप दिखा देंगे। सबसे पहले ध्यान दीजिए कि अगर हम OC को बाईं तरफ भाग में और OB को दाईं तरफ भाग में भेज दें तो दो भुजाओं के युग्मों के बीच का अनुपात बराबर मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ कोण AOD और COD भी बराबर है क्योंकि ये दोनों शीर्षाभिमुख कोण हैं। तो यहाँ से हमें दो त्रिभुजों में दो संगत भुजाओं के युग्मों का अनुपात बराबर मिल गया तथा उनके बीच अंतरित कोण भी बराबर मिल गए, यानी कि ऐसे समरूपता कसौटी से दोनों त्रिभुज समरूप हो जाएँगे। तो अब हम कह सकते हैं कि इनके संगत कोण भी आपस में बराबर होंगे, इसलिए कोण ए कोण सी के बराबर तथा कोण बी को कोण डी के बराबर हो जाएगा। चलिए अब इसे अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए और आगे बढ़ने से पहले अपनी क्लास में इन सवालों को हल करना ना भूलें। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी क्लास का। Thank you.